नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और जो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होने वाले हैं, चैप्टर का नाम है लाइफ प्रोसेस, उसके होंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है और बाकी के और भी सारी कई सारे क्वेश्चंस हैं जो हम लोग ने पहले से ही प्लेलिस्ट में लगा दिए गए हैं, उसको आप लोग जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें कहा गया था first enzyme to mix with food in the digestive tract. तो देखिए हम लोग का जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट है उसमें जो पहला एंजाइम जो फूड के साथ मिक्स होता है वो आपको बताना है कौन सा होता है। तो देखिए जो पहला एंजाइम मिक्स होता है वो किस में प्रेजेंट होता है, तो सलाइवा में प्रेजेंट होता है और उस एंजाइम का नाम क्या है, सलाइवरी एमाइलेज है। ठीक है, तो सलाइवरी एमाइलेज दिया हो या एमाइलेज दिया हो, दोनों ही ऑप्शन क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। तो option number C is the correct answer. Next पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू में देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में कहा गया था process of conversion of glucose into pyruvic acid occurs in. तो देखिए कौन किस में कन्वर्ट हो रहा है, तो ग्लूकोज जो है, ग्लूकोज के पास सिक्स कार्बन के एटम्स होते हैं, ठीक है, और पायरुविक एसिड के बाद थ्री एटम्स होते हैं कार्बन के। ठीक है, अब आपको बताना है जो कन्वर्जन हो रहा है ग्लूकोज का किसमें, पायरुविक एसिड में, ये किस में होता है। तो पहला ऑप्शन दिया है माइटोकॉन्ड्रिया, गलत है। सेकंड ऑप्शन साइटोप्लाज्म है, third option outside the cell and fourth option is chloroplast. तो इसका आंसर क्या है, cytoplasm is the correct answer of question number two. Question number three पे आते हैं, थर्ड क्वेश्चन में देखेंगे the blood vessels which which carries oxygenated blood from the lungs to the heart. तो देखिए वो आपको बताने हैं वो ब्लड ब्लड वेसल्स जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करते हैं कहाँ से कहाँ तक, लंग से लेके हार्ट तक जो ब्लड को कैरी करते हैं। और कैसा blood, oxygenated blood. Oxygenated blood क्या होता है, वो ब्लड जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है, that is called oxygenated blood. ठीक है, तो ऐसे ब्लड वेसल जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करेंगे उन ब्लड वेसल्स को क्या कहा जाता है, ये पूछा गया आपसे। तो इसको क्या कहा जाएगा, इसको कहा जाएगा पल्मोनरी वेन। तो इसमें डी ऑप्शन जो है that is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया, अच्छा एक बात और याद रखिएगा आप लोग कि जो वेन होती हैं, वेन का मेनली काम क्या होता है कि ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं, लेकिन सिर्फ पल्मोनरी वेन ऐसी वेन है जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करेगी। इसी तरीके से आर्टरीज वो होती हैं जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती हैं, लेकिन पल्मोनरी आर्टरी वो होती है जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। ठीक है, ये दोनों बातें आप लोग को याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर में कहा गया after entering into the tissue the arteries are divided into. तो देखिए जब जब तो आर्टरीज किसमें किसमें डिवाइड होती हैं जब वो एंटर करती हैं टिश्यू में, तो ये डिवाइड होती हैं कैपिलरीज में। तो सी ऑप्शन जो होगा that will be the correct answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं। फिफ्थ में कहा गया blood vessel in which there are no valves include. तो देखिए वॉल्व का काम क्या होता है, वॉल्व का काम ये होता है कि ब्लड के ब्लैक बैक जो फ्लो होता है, ब्लड का जो बैक फ्लो है, मतलब जब ब्लड एक डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है तो वापस दूसरी डायरेक्शन मतलब पीछे वापस ना लौटा है, इसको रोकने का काम किसका होता है, वॉल्व का होता है। ठीक है, अब आपको बताना है कौन सा ऐसा वेसल है जिसमें वॉल्व प्रेजेंट नहीं होता है। ठीक है, तो देखिए वॉल्व किस में होते हैं, तो वॉल्व जो होते हैं वेन्स में होते हैं, याद रखिए वॉल्व सिर्फ और सिर्फ वेन्स में होते हैं। तो किस में नहीं होते, तो कैपिलरीज में और आर्टरीज में दोनों में ही वॉल्व्स नहीं होते। तो इसमें कौन सा ऑप्शन होएगा, B option is the correct answer.
क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं, the blood vessel which carries blood back to the heart. तो देखिए वो ब्लड वेसल जो ब्लड को हार्ट तक लेके जाती हैं वो आपको बताना है ब्लड वेसल्स क्या कहलाती हैं, तो इनको कहा जाता है क्या, वेन कहा जाता है। तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ पे आते हैं, what is called the protective membrane of heart. देखिए हार्ट बहुत ही, ये कह सकते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है ह्यूमन बॉडी का, तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक प्रोटेक्टिव मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। और इस मेम्ब्रेन को क्या कहा जाता है, तो स्कल ब्रेन में होता है, मेनिंजिस जो होता है ब्रेन में है, सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड ये भी गलत है, इसका जो सही आंसर है वो क्या है, पेरिकार्डियम। तो पेरिकार्डियम नाम से पता चल रहा है कार्डियम है, और कार्डियम का जो टर्म है that is related to heart. Cardiology जैसे होता है ना, वैसे ही कार्डियम भी है, हार्ट से रिलेटेड है, ठीक है। तो पेरिकार्डियम वो लेयर होती है, वो प्रोटेक्टिव मेम्ब्रेन होती है जो हार्ट को प्रोटेक्ट करती है। क्वेश्चन नंबर एट्थ पे आते हैं। एट्थ क्वेश्चन में कहा गया the inner lining of stomach is protected. अब देखिए इनर लाइनिंग जो स्टमक की है, स्टमक की जो इनर लाइनिंग है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है, किससे प्रोटेक्ट करता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, ठीक है। कौन प्रोटेक्ट करता है, तो म्यूकस प्रोटेक्ट करता है, आप लोग को पता ही होना चाहिए। बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, during deficiency of oxygen in tissues of human body pyruvic acid is converted into lactic acid in. तो देखिए जो पायरुविक एसिड है वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो रहा है, और ये कब कन्वर्ट होगा, डेफिशिएंसी ऑफ ऑक्सीजन में, ठीक है। तो अगर देखिए ऑक्सीजन की मात्रा कम है, ये तो नहीं कह सकते बिल्कुल ही एब्सेंट है, लेकिन कम है जी, क्योंकि जब एब्सेंट होगी तो जो फॉर्मेशन होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड का होगा और साथ ही साथ इथेनॉल का होगा, C two H five O H, ठीक है। तो C two H five O H और सी ओ टू तब फॉर्म होगा जब बिल्कुल ही एब्सेंस रहेगी, और जब प्रेजेंस तो रहेगी लेकिन कम प्रेजेंस रहती है, मतलब ये कह सकते हैं डिफिशियंसी ऑफ ऑक्सीजन जब होगी तो उस केस में क्या प्रोड्यूस होता है, लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है, जिसकी वजह से हम लोग के शरीर में अक्सर दर्द वर्द होता है जब हम लोग दौड़ भाग करके आते हैं, ठीक है। अब यही पूछा गया है, ये जो प्रोसेस होता है, ठीक है, पायरुवेट का लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट होने का जो प्रोसेस हो रहा है ये किस में होता है, तो ये भी होता है किसमें, साइटोप्लाज्म में। तो इसमें बी ऑप्शन, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, that is cytoplasm. Question number tenth पे आते हैं। टेंथ में देखिए क्या कहा गया, blood pressure in pulmonary artery is. अब देखिए पल्मोनरी आर्टरी में जो ब्लड प्रेशर है वो कैसा होगा, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन दिया है more than pulmonary vein, second दिया है लेस देन वेना केवा, ठीक है। इसी तरीके से देखिए चार ऑप्शन दिए, आपको बताना है कौन सा ऑप्शन इसका सही है। तो इसका जो पहला ऑप्शन है वही सही हो जाएगा, that is more than that of pulmonary vein. तो ब्लड प्रेशर जो पल्मोनरी आर्टरी का होता है वो पल्मोनरी वेन से क्या होता है, ज़्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन में कहा गया है name the instrument to measure blood pressure. तो देखिए ब्लड प्रेशर के लिए को मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट है उसको कहा जाता है स्फिग्मोमैनोमीटर। तो स्फिग्मोमैनोमीटर कहते हैं इसको, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और दो ब्लड प्रेशर होते हैं, एक हाई बीपी होता है, एक लो बीपी होता है, ठीक है। एक ब्लड प्रेशर है 120 होता है, 120 एम एम ऑफ एच जी, याद रखिएगा 120 एम एम ऑफ एच जी जो होता है वो क्या होता है, वो हाई ब्लड प्रेशर होता है।
तो देखिए जो हाई बीपी होता है उसको और क्या कहा जाता है, तो इसको सिस्टोलिक भी कहा जाता है, याद रखिएगा। तो सिस्टोलिक अगर आपसे पूछा जाए तो सिस्टोलिक हाई ब्लड प्रेशर है और ये नॉर्मल कितना होता है, 120 ट्वेंटी एम एम ऑफ एच जी होता है। और एच जी क्या है, मरकरी का लेवल होता है। और अगर डायस्टोलिक पूछा जाए तो डायस्टोलिक जो होता है वो क्या होता है, तो वो लो बीपी होता है और ये कितना होता है एवरेज पर्सन का, तो 80 एम एम ऑफ एच जी होता है, ये याद रखिए। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 में कहा गया organism which break down the food outside its body. तो देखिए ऐसे ऑर्गेनिज्म जो फूड का ब्रेकडाउन बॉडी के बाहर करते हैं वो कौन से हैं, तो टेपवर्म नहीं करते, ठीक है, कौन सा करेगा ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। तो देखिए इसमें जो फंजाई है that will be the correct answer, क्योंकि इस फंजाई में जो न्यूट्रिशन होता है that is called saprophytic nutrition, ठीक है। और सैप्रोफिटिक न्यूट्रिशन के केस में जो फूड का ब्रेकडाउन होता है वो कहाँ होता है, बॉडी के बाहर होता है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 13 में कहा गया what causes cramps in our muscle during sudden activity. तो जब सडन एक्टिविटी करके हम लोग आते हैं तो देखा होगा कि क्रैम्प आ जाते हैं। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो पायरुवेट है वो किस में कन्वर्ट होता है, लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, इसके लिए वजह से ऐसा होता है। तो इसमें ए ऑप्शन जो है that is the correct answer. Question number 14 पे आते हैं, which of the following is the final product of digestion of proteins. तो प्रोटीन्स के डाइजेशन में जो फाइनल प्रोडक्ट है वो कौन सा होता है, तो ये होता है अमीनो एसिड्स। तो इसमें जो बी, ए, बी ऑप्शन है that is the correct answer, amino acid will be the correct answer of question number 14। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 15 है। इसमें कहा गया which of the following enzyme is present in saliva. तो सलाइवा में जो एंजाइम है वो कौन सा होता है, तो वो होता है अमाइलेज। तो इसमें ए ऑप्शन जो होगा that will be the correct answer. Question number 16 में कहा गया which chemical substance is responsible for acidic medium of stomach. तो स्टमक के एसिडिक मीडियम के लिए कौन सा सब्सटेंस रिस्पॉन्सिबल है, तो ये एच सी एल रिस्पॉन्सिबल है। और अगर बेसिक एच सी एल को बेसिक जो बनाता है, मतलब ये कह सकते हैं कि एच सी एल को जो न्यूट्रलाइज करता है वो कौन है, बाइल जूस है। और ये कौन सिक्रीट करता है, तो ये लिवर सिक्रीट करता है बाइल जूस को। ये चीज़ आप लोग को याद रखनी है, ठीक है। और मेनली बाइल जूस करता क्या है, तो फैट के, अ, मतलब फैट को डाइजेस्ट करने में बाइल जूस मदद करता है, फैट का ब्रेकडाउन करता है छोटे छोटे ग्लोब्यूल्स में। नेक्स्ट में आते हैं सेवनटीन क्वेश्चन में कहा गया प्रोटीन्स, यहाँ पर ए दिया गया है एरो के ऊपर और, अ, प्रोडक्ट में दिया है peptones. Identify the enzyme A involve in the above reaction. तो देखिए प्रोटीन्स को ब्रेकडाउन करने में, ठीक है, प्रोटीन्स को पेप्टोन्स बनाने में जो एंजाइम रिस्पॉन्सिबल है वो कौन सा है, तो वो है पेप्सिन, ठीक है। तो पेप्सिन रिस्पॉन्सिबल होता है प्रोटीन्स को पेप्टोन्स में कन्वर्ट करने के लिए, तो इसमें बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 में कहा गया which body organ is responsible for complete digestion of carbohydrates, fats and proteins. तो देखिए कंप्लीट डाइजेशन जो होता है कार्बोहाइड्रेट का, फैट का और प्रोटीन का, उसके लिए कौन सा ऑर्गन रिस्पॉन्सिबल है, तो उसके लिए स्मॉल इंटेस्टाइन रिस्पॉन्सिबल होता है। तो इसमें डी ऑप्शन जो है that is the correct answer, तो डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का।
क्वेश्चन नंबर 19 पे आते हैं, identify the secretion inside the stomach which helps to protect the inner lining of stomach. तो अभी हम लोग ने देखा था जो इनर लाइनिंग स्टमक की प्रोटेक्ट होती है वो किसकी वजह से प्रोटेक्ट होती है, तो म्यूकस की वजह से प्रोटेक्ट होती है। और वो म्यूकस को हार्म कौन कर सकता है, तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड से बचाता है कौन, म्यूकस हमारे स्टमक की लाइनिंग को। एसर्शन और रीजनिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पे आते हैं। तो पहला देखिए क्या दिया गया है, during the night the effect of root pressure in transport of water is more important. ठीक है, तो जो स्टेटमेंट दिया है बिल्कुल सही है, पहला असर्शन इज टोटली करेक्ट। और सेकंड में देखिए क्या दिया गया, सेकंड में दिया गया है stomata is open during day, transpiration takes place which help in transport of water. ये भी आप लोगों का स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सही है। तो इसमें असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है, और जो रीज़न है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है किसका, असर्शन। तो इसमें ए ऑप्शन जो होगा that will be the correct answer. Question number 21 पे आते हैं, if there is no air in trachea it will collapse. तो देखिए जब ट्रैकिया में एयर नहीं होगी तो क्या वो कोलैप्स हो जाएगा, तो कोलैप्स नहीं होगा। तो इसमें जो असर्शन है दैट इज़ रॉन्ग. और इस रीज़न में दिया गया है trachea is having cartilaginous ring, और ये कार्टिलेजिनस रिंग की वजह से ट्रैकिया कभी कोलैप्स नहीं होता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो रीज़न है वो तो सही है, असर्शन इसका गलत है। तो इसमें assertion is wrong but reason is correct, यहाँ पर आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 में आते हैं। 22 में कहा गया valves are present in arteries. तो क्या वॉल्व जो होते हैं वो आर्टरीज में प्रेजेंट होते हैं, तो आंसर है गलत, वॉल्व्स आर्टरीज में प्रेजेंट नहीं होते हैं। और सेकंड में क्या दिया गया, arteries carry oxygenated blood from heart to different part except pulmonary artery. तो देखिए आर्टरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है कहाँ से कहाँ तक, हार्ट से बॉडी के अलग अलग पार्ट तक, लेकिन पल्मोनरी आर्टरी जो है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी नहीं करती है, वो कैसा ब्लड कैरी करती है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। तो इसमें भी अगर देखेंगे एसर्शन गलत है लेकिन रीज़न क्या है, सही है। नेक्स्ट पे आते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आज का। इसमें देखिए क्या, इसमें कहा गया है name the following organ of urinary system which perform the following function. तो आपको कुछ फंक्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा ऑर्गन कौन से फंक्शन को परफॉर्म करता है इनमें से। ठीक है, तो पहला दिया गया है फॉर्म्स यूरिन। तो यूरिन को फॉर्मेशन कौन करता है, तो किडनी जो है, किडनी क्या करती है, यूरिन फॉर्मेशन में मदद करती है। ठीक है, नेक्स्ट में देखिए, नेक्स्ट में क्या कहा गया है, नेक्स्ट में कहा गया है is a long tube which collects urine from kidney. तो किडनी, किडनी से यूरिन को कलेक्ट करने का काम किसका है, तो यूरेटर का है। किसका है, यूरेटर का है। तो U R E T E R, ureter is the correct answer. और लास्ट में देखिए क्या दिया गया, लास्ट में दिया गया stores urine until it is pass out. तो यूरिन को स्टोर करने का काम किसका होता है ये आपको बताना है। ठीक है, तो इसके लिए होता है यूरिनरी ब्लैडर। ठीक है, यूरिनरी, यूरिनरी ब्लैडर होता है, ये क्या करता है, यूरिन को स्टोर करके रखता है और फिर बाद में अपने आप से यूरिन जो है धीरे धीरे करके मतलब बाहर निकल आती है, एक्सक्रीट आउट हो जाती है। तो ये पूरे क्वेश्चंस जो थे अभी हम लोग ने डिस्कस किए, अप्रॉक्सीमेटली 23 क्वेश्चंस हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है और कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में आने की पूरी पूरी संभावना है, तो अच्छे से इसको तैयार करिएगा। और बाकी के जो वीडियोज़ हैं वो प्लेलिस्ट में दे दिए गए हैं, उसको आप लोग जाके अच्छे से देख सकते हैं और अपने रिवीजन को और अच्छे से आगे बढ़ा सकते हो। तो अभी के फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।